दोस्तों, जैसा कि ये थंबनेल में आपने देखा, यह वीडियो caustic soda पे है और काफ़ी आप सभी लोग caustic soda के नाम से या उसके क्वालिटी से, उस chemical के बारे में आप लोग परिचित होंगे। कुछ नए प्लेयर जो आते हैं laundry and dry cleaning business में, उनको पूरी जानकारी नहीं होती है कि इस chemical को हम कैसे यूज करें, और जब वो chemical को प्रॉपर तरीके से यूज नहीं करते हैं और अपने या कस्टमर के जब कपड़े को क्षति डैमेज कर देते हैं, नुकसान कर देते हैं, फिर आप वो इधर उधर सवाल जवाब करते हैं जो कि उनको पहले करना चाहिए था। दोस्तों, तो हम अभी हमारे किसी सब्सक्राइबर ने कल फ़ोन किया था और ये पूछा था कि सर caustic soda से कपड़े फट जाते हैं क्या? नेचुरली फट जाते हैं क्या मतलब, अगर उसको आप तरीके से यूज नहीं करेंगे तो किसी भी chemical से आपका कपड़ा ख़राब हो सकता है। तो उन्होंने कहा कि मैं होटल का आ, काम करता हूँ, बेडशीट टावल का, और आ, किसी ने कहा कि caustic soda का प्रयोग करिए तो इससे आपके कपड़े और ज़्यादा साफ़ होंगे। तो हमने कहा हाँ ठीक बात है, प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन जब मैंने प्रयोग किया तो कपड़े उनके फट गए। मैंने कहा आप किस तरीके से आपने प्रयोग किया? उन्होंने कहा मैंने caustic soda लिया, जब मैं भिगो रहा था उसके ऊपर थोड़ा सा लेके चारों तरफ फैला दिया और पानी भरने लगा। जब पानी भरा उसके बाद जब धुल गया तो देखा कपड़े कई जगह जगह छेद हो गए हैं। तो मैं उनकी परेशानी समझ गया और मुझे लगा इस टॉपिक पे एक वीडियो बना बना देना चाहिए कि caustic soda को आप कैसे प्रयोग कर सकते हैं। तो caustic soda व्यवहारता ड्राई क्लीनिंग में इसका प्रयोग हम नहीं करते हैं क्योंकि ये काफ़ी पावरफुल और हैजर्ड chemical है और इसको सावधानी से भी यूज किया जाता है। आजकल वर्तमान टाइम में caustic soda का laundry ड्राई क्लीनिंग में बहुतायत में प्रयोग नहीं हो रहा है, धीरे धीरे यह अब्सोल्यूट हो रहा है। तो ख़ास तौर से हमें caustic soda को ऐसे कपड़े जैसे टेंट हाउस का हो गया, बहुत मैले हैं, ऑयली हैं, किचन के कपड़े हैं, वहाँ पे इसका हम प्रयोग कर सकते हैं और करना भी चाहिए। लेकिन इसके प्रयोग करने की कुछ सावधानियाँ हैं जो मैं आप, आपको बताना चाह रहा हूँ। सबसे पहले caustic soda को डायरेक्टली हाथ से नहीं छूना चाहिए और जब आप इसको हाथ से छुएंगे तो ज़रूर वहाँ पे वो जला देगा और आपके स्किन को इरिटेट कर देगा। हमेशा सावधानी बरतनी चाहिए इसको प्रयोग करने में, क्योंकि ये बहुत ही प्रभावशाली होता है और डायरेक्टली तो इसको कभी भी कपड़े पर तो रखना ही नहीं चाहिए। कोई भी कपड़ा हो, डायरेक्टली आपने एक टुकड़ा उठा के आपने रख दिया तो वो कपड़ा डैमेज होना ही है। और एक सबसे ज़रूरी बात है कि caustic soda जब हम यूज़ करते हैं तो क्रिस्टल के रूप में होता है, फ्लेक्स के रूप में, इसको हम इस तरीके से नहीं यूज करेंगे, हमेशा इसको घोल के यूज कर सकते करते हैं। और एल्युमिनियम, कॉपर या पीतल के बर्तनों में इसको नहीं घोलना चाहिए। अच्छी क्वालिटी के क्वालिटी का जो प्लास्टिक के मग होते हैं, बकेट होते हैं, हमें इसमें यूज़ करना चाहिए। और एक सबसे ज़रूरी बात यह है कि caustic soda को कभी भी घोलते समय इसको पानी में डालना चाहिए, न कि पानी को इसमें। नहीं समझे, मैं बता रहा हूँ। मतलब caustic soda आपने लिया और पानी लिया तो caustic soda को आप पानी में डालिए, पानी को caustic soda में नहीं डालना है। इससे आपको नुकसान हो सकता है या परेशानी हो सकती है, क्योंकि जब caustic soda ज़्यादा मात्रा में एक जगह पे है और थोड़ा सा पानी लगेगा तो वह वहाँ के वातावरण में या उस बर्तन को नुकसान पहुँचा सकता है। इसलिए जब पानी पहले लेंगे फिर मिलाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो दोस्तों यह वीडियो यहीं तक नहीं है, आप चैनल पे बने रहिए, वीडियो पे बने रहिए। इसका मैं डेमो भी करके आपको दिखा देता हूँ कि किस तरीके से caustic soda को आप घोल सकते हैं और इसको प्रयोग कर सकते हैं। तो आइए प्रैक्टिकल देख करके देखते हैं कि caustic soda को घोल हम कैसे बनाएंगे।
तो दोस्तों, जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं, ये caustic soda है। इसको पॉली पैक में रखा गया है कि इसमें हवा ना लगे, क्योंकि इसमें हवा लगते ही इसमें रिएक्शन शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से इसकी पैकिंग एयर टाइट की जाती है। मैंने ये थोड़ा सा निकाला है आपको दिखाने के लिए। ये क्रिस्टल फॉर्म में होता है और इसको आप हवा लगने के रूप में छोड़ देंगे तो ये पूरा सॉलिड एक बड़ा सा पत्थर बन जाएगा। इसको कभी भी हाथ से छूना नहीं चाहिए, किसी लकड़ी की मदद से या प्लास्टिक के डंडे से, जैसे आपकी रिक्वायरमेंट हो उतना आप निकाल लीजिए। और बचाइए स्किन से ये टच ना हो कभी भी। स्किन पे टच होने से ये नुकसान करेगा, स्किन को जलन होने लगेगी। और ख़ास तौर से आँख वगैरह को बचाना चाहिए कि कोई छींटा ना पड़े घोलते समय या क्रिस्टल के रूप में। आप देख पा रहे होंगे, अभी मैंने तुरंत निकाला है और हवा के रिएक्शन से हल्का हल्का गीला होने लगा है ये। आइए इसको हम घोलते हैं। देखिए मैंने थोड़ा सा पानी लिया है और पानी में ये caustic soda मैं ऐड कर रहा हूँ। अब देखिए रिएक्शन की वजह से पूरी तरीके से गिर नहीं रहा क्योंकि ये गीला होने लगा है। और जैसे ये पानी में गिर जाएगा तो भी अभी ये ख़तरनाक ही है, जिसको इसके सोल्यूशन को आपको स्किन पे नहीं लगाना है। डिटर्जेंट का जो आप घोल बनाएंगे ये मिक्स करके उसमें डालना है और जब घोल पूरी तरह के मिक्स हो जाए तब उसमें कपड़ा डालना है। इसको घोल के डायरेक्टली कपड़े पे नहीं डालना है, नहीं फिर भी कपड़े को डैमेज कर सकता है। इस तरीके से आप घोल लीजिए और घोलने के बाद से कपड़े में डालिए और ये हमारा सॉल्यूशन तैयार हो गया। तो दोस्तों, इसी तरह के यूजफुल वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल पर बने रह सकते हैं और सब्सक्राइब कर सकते हैं।
और इस वीडियो को आपने देखा है, सपोर्ट कर रहे हैं, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और इस प्रोडक्ट प्रोडक्ट को आपको ख़रीदना हो तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Thank you very much.